Hello everyone, welcome back to the channel shitesh commerce tutorial. Friends, ये आपके principles and practice of insurance 2nd paper का फर्स्ट पार्ट है, जिसमें आपको 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन बताऊंगा। और इसका सेकेंड पार्ट जो है, जो 40 क्वेश्चन का होगा, शाम को 5 या 6 बजे के बीच में आपका अपलोड हो जाएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि इतना क्वेश्चन जो है ना आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि एक और वीडियो सुबह तक अपलोड कर दूं, ठीक है, इसका थर्ड पार्ट। और फ्रेंड्स, आपको बता दूं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, जेटिसन यानी प्रक्षेपण से आशय है। जेटिसन मीन्स, ऑप्शन है आपका जानबूझकर माल को बाहर फेंकना, यानी इंटेंशनली थ्रोइंग आउट गुड्स। तो यहां पर यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका सेकेंड है, सामुद्रिक बीमा में भौतिक से अधिक जोखिम पाया जाता है। In marine insurance there is more risk than physical. A option है आपका सामाजिक यानी सोशल, बी है नैतिक यानी मोरल, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा मोरल। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, ये सं-, ये जो जोखिम होता है ना, संपत्ति के स्वामी के व्यक्तिगत एवं नैतिक आचरण के कारण होता है, ठीक है। बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 3 है, सर्वप्रथम समुद्री बीमा व्यवसाय ने लंबार्डी नामक स्थान पर में जन्म लिया था। For the first time marine insurance business was born in a place called Lombardy in. A option आपका 1170 ईस्वी में, बी है 1177 ईस्वी में, और सी है 1182 ईस्वी में, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा 1182 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 4 है, सामान्य औसत हानि होती है। General average loss is. A option है आपका जानबूझकर यानी इंटेंशनली, बी है आकस्मिक यानी एक्सीडेंटल, सी है उपरोक्त दोनों यानी बोथ ऑफ द एबव, और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं, नॉन ऑफ द एबव। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स, वो होगा आपका ए, जानबूझकर यानी इंटेंशनली। क्वेश्चन नंबर 5 है, संकट कितने प्रकार के होते हैं? How many types of crisis are there. A option है आपका 2, और यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। दो प्रकार के होते हैं, आ, पहला होता है भौतिक संकट और दूसरा होता है नैतिक या आचारिक संकट, ठीक है। और फ्रेंड्स, आचारिक संकट क्या होता है, या आप नैतिक या आचारिक संकट कह सकते हैं, दोनों, आ, संपत्ति के स्वामी से ही रिलेटेड होता है, ठीक है। आ, लेकिन नैतिक संकट जो होता है ना, संपत्ति स्वामी के व्यक्तिगत एवं नैतिक आचरण पर आधारित होता है। और आचारिक संकट जो होता है, ये संकट जो बीमादार की लापरवाही, चरित्रहीनता या बेईमानी आदि के कारणों से उत्पन्न होता है, ठीक है। दो प्रकार के होते हैं ये। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, संकट का आशय किससे है, यानी what mean by crisis. A option है आपका खतरे से यानी फ्रॉम डेंजर, और बी है जोखिम से बाय रिस्क, और सी है जोखिम या खतरे से यानी फ्रॉम रिस्क और डेंजर। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका सी, जोखिम या खतरे से। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भौतिक संकट से अधिक खतरनाक है, it is more dangerous than physical crisis. A option है आपका आचारिक संकट, और बी है नैतिक संकट, और सी है उपरोक्त दोनों यानी बोथ ऑफ the above. ठीक है, तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा सी। दो ही संकट होता ही है, भौतिक संकट या आप कह सकते हैं आचारिक या नैतिक संकट, ये दोनों एक ही है। ठीक है, तो यहां पर सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, आचारिक संकट और नैतिक संकट। क्वेश्चन नंबर एट है, प्रीमियम निर्धारण की प्रक्रिया को कितने भागों में विभाजित किया गया है? The process of determining premium is divided into how many parts. A option है आपका टू, बी है फोर, सी है थ्री और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं यानी नॉन ऑफ the above. यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका सी थ्री। और वो कौन कौन सा होता है फ्रेंड्स? तो पहला होता है जोखिम का वर्गीकरण, दूसरा होता है विवेचन या विभेद, और तीसरा होता है प्रीमियम की गणना। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, अग्नि बीमा पत्र होता है। Fire insurance letter is A मौखिक यानी ओरल, बी है हस्तलिखित यानी हैंड राइट हैंड रिटन, और सी है छपा हुआ यानी प्रिंटेड, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा प्रिंटेड। क्वेश्चन नंबर आपका टेन है, अग्नि बीमा कराने की प्रक्रिया को बांटा जा सकता है। The process of getting fire insurance can be divided into, A option है दो भागों में यानी इन टू पार्ट्स, बी है चार भागों में यानी इन ऑल फोर पार्ट्स, और सी है पांचों भागों में यानी इन ऑल फाइव पार्ट्स, और डी है सात भागों में इन सेवन पार्ट्स। और फ्रेंड्स आपको बता दूं ना, ये मैंने जो क्वेश्चन लिया है वहां पर दिया हुआ है आपका, अ, पांच भागों में यानी फोर पार्ट, लेकिन हमारे हिसाब से जो आंसर सही होगा ना वो होगा डी सेवन पार्ट। ठीक है, और वो आपको बता भी देता हूं। पहला है कंपनी का चुनाव करना, दूसरा है प्रस्ताव पत्र भरना, तीसरा है प्रतिष्ठा का प्रमाण पत्र देना, और चौथा है कंपनी द्वारा जोखिम का सर्वेक्षण, और पांचवा है प्रस्ताव पत्र की स्वीकृति एवं प्रीमियम का भुगतान, और छठा है आवरण पत्र, और सातवां है आपका बीमा पॉलिसी। तो सात होते हैं। वैसे आ, उसने दिया है बुक में पांच आंसर, यानी फाइव आंसर दिया हुआ है, तो आप देख लीजिएगा। ठीक है, हमारे हिसाब से डी सही होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन है, अग्नि बीमा में क्रेता सावधान का सिद्धांत, principle of buyer caution in fire insurance, ये ऑप्शन है आपका लागू होता है यानी अप्लाई होता है, तो यहां पर ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अग्नि बीमा में क्रेता सावधान का सिद्धांत लागू होता है। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व है, मोटर दुर्घटना द्वारा किसी के घायल होने या मर जाने पर कितने घंटे के अंदर पुलिस को सूचना देना आवश्यक है, यानी within how many hours it is necessary to inform the police if someone get injured और dies in a motor accident. A option आपका सिक्स आवर्स, बी है ट्वेल्व आवर्स, सी है एटीन आवर्स और डी है ट्वेंटी फोर आवर्स। तो यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका D twenty four hours. Question number thirteen है, संतृप्त व्यक्ति दुर्घटना के कितने दिनों के भीतर मामला ट्रिब्यूनल के निर्णय के लिए प्रस्तुत कर सकता है? Within how many days after the accident and aggrieved person can submit the case for decision to the tribunal. A option आपका थर्टी डेज, बी है फोर्टी फाइव डेज, सी है सिक्सटी डेज और डी है नाइन्टी डेज। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका C sixty days. Question number fourteen है, किस मोटर यान अधिनियम के अंतर्गत बीमा कराना अनिवार्य है? Under which motor vehicle act is it is mandatory to get insurance. A option है आपका उन्नीस सौ सतासी, बी है उन्नीस सौ अठासी, सी है उन्नीस सौ अंठानवे, डी है उन्नीस सौ निन्यानवे। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका बी उन्नीस सौ अट्ठासी। Motor vehicle under section 146 of motor vehicle act 1988। ठीक है, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर आपका 15 है, सर्वप्रथम मोटर यान अधिनियम किस सन में लागू हुआ? In which year the motor vehicles act first come into force? A option है आपका 1888 और बी है 1988 और सी है 1939 और डी है नाइनटी, 1990। और यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका सी 1939। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा 1939। क्वेश्चन नंबर आपका 16 है, व्यक्ति का सॉरी व्यक्तिक दुर्घटना बीमा का संबंध है। Personal accident insurance is related to. A है मानव जीवन से यानी फ्रॉम ह्यूमन लाइफ, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा का संबंध जो है किससे है? मानव जीवन से है। क्वेश्चन नंबर 17 है आपका, व्यक्तिगत बीमा में प्रस्तावक की आयु कितने वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए? In personal insurance the age of the proposer should not exceed how many years? A option आपका 50 वर्ष और बी है आपका 69 वर्ष और कह रहा है कि सी 60 ईयर्स जो है और डी है आपका 70 ईयर्स। और फ्रेंड्स आपको बता दूँ कि बुक में जो है ना आपका दिया हुआ है 69 ईयर, लेकिन मैंने गूगल भी किया और गूगल पे देखा तो उसमें 70 ईयर दिया था कि 65 से जो है ना उसको एक्सटेंड करके यानी बढ़ा के 70 ईयर कर दिया गया। मैंने आ, कुछ जो इंश्योरेंस एजेंट हैं उनसे भी मैंने बात किया तो उन्होंने बोला ये कि आ, वो पॉलिसी के ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरह का स्कीम है और उसी हिसाब से एज भी आ, निर्धारित होता है। तो मैंने मैक्सिमम एज जो डिटरमाइन किया ना हमारे हिसाब से 70 ही होना चाहिए, 69 तो नहीं होना चाहिए। और बुक में भी मैंने देखा तो 65 70 मैक्सिमम दिया था, यानी 75 तक मैक्सिमम दिया था, लेकिन 75 तो ऑप्शन है नहीं, तो इसीलिए डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा 70। क्वेश्चन नंबर 18 है, व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा पत्र के प्रकार हैं। Types of personal accident insurance policy और ये ऑप्शन है आपका दुर्घटना बीमा पत्र यानी एक्सीडेंट इंश्योरेंस लेटर, बी है दुर्घटना एवं विशिष्ट रोग बीमा पत्र यानी accident and specific disease insurance letter, और सी है उपरोक्त दोनों यानी बोथ ऑफ द एबव, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा C, both of the above. Question number 19 है आपका, कह रहे कि चोरी बीमा में सम्मिलित है, थीफ इंश्योरेंस इंक्लूड्स। ए है आपका डकैती यानी रॉबरी, बी है आपका सेंधमारी यानी बर्गलरी, और सी है आपका चोरी यानी थिफ, और डी है उपरोक्त सभी यानी ऑल ऑफ द एबव। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा D, all of the above.
क्वेश्चन नंबर आपका 20 है, पशुधन बीमा संवृत जोखिम है। The risk covered by livestock insurance और एक करा कि अग्नि एवं बाढ़ की जोखिम में, यानी risk of fire and floods, और बी है आपका बीमारियों से ग्रस्त यानी सफरिंग फ्रॉम डिसीज, और सी है शल्य चिकित्सा की जोखिम के विरुद्ध यानी against the risk of surgery, और डी है उपरोक्त सभी यानी ऑल ऑफ द एबव। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका D, all of the above. Question number आपका 21 है, अधित्यजन जिसे हम खंडन वाक्य भी कहते हैं का अर्थ है यानी वेवर क्लॉजेज मीन्स, ये कह रहा है रखना, टू कीप, बी है परित्याग करना है यानी टू अबेंडन, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, परित्याग करना। क्वेश्चन नंबर 21 का बी। क्वेश्चन नंबर 22 है, एफपीए का आशय है, कह रहा है कि एफपीए मीन्स ए विशिष्ट औसत से मुक्त यानी फ्री फ्रॉम स्पेसिफिक एवरेज, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, फ्री फ्रॉम स्पेसिफिक एवरेज। और फ्रेंड्स आपको बता दूं ना, आ, इसका फुल फॉर्म भी जो होता है वो क्या होता है, free from particular average, particular या आप स्पेसिफिक कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपका इसका एफपीए का फुल फॉर्म हो गया फ्री फ्रॉम पर्टिकुलर एवरेज, या आप फ्री फ्रॉम स्पेसिफिक एवरेज कह सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 है, माल संबंधी समुद्री बीमा में जोखिमों के संबंध में चलन है। The trend regarding risk in marine insurance related to goods is. Option आपका खंड ए यानी सेक्शन ए, बी है खंड बी यानी सेक्शन बी, और सी है खंड सी, एस माने स यानी सेक्शन सी। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा डी, उपरोक्त में से कोई नहीं यानी नॉन ऑफ द एबव, इनमें से कोई भी नहीं है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, समुद्री यात्राएं दो जहाजों के बीच टक्कर होने पर क्षति का दायित्व ज्ञात किया जाता है। In case of collision between two ships in sea voyages the liability for damage is determined by. A है ऑप्शन सावधानी की मात्रा के अनुसार यानी according to the degree of caution, और बी है असावधानी की मात्रा के अनुसार यानी according to the degree of carelessness, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा B, according to the degree of carelessness.
क्वेश्चन नंबर 25 है, समुद्री बीमा में कौन सा खंड भौगोलिक क्षेत्र को निर्धारित करता है जहां कवरेज प्रदान किया जाता है? Which clause in marine insurance determines the geographical area where coverage is provided. ये ऑप्शन आपका यात्रा खंड यानी ट्रेवल सेक्शन, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, विशिष्ट औसत हानि बीमित विषय की ऐसे संकट से होने वाली आंशिक हानि है जिसके प्रति बीमा किया गया और जो साधारण औसत हानि नहीं है। Specific average loss is the partial losses of the insured subject to a peril against which the insurance is insured and which is not a simple average loss. ये ऑप्शन आपका सेक्शन 61 बी है, सेक्शन 62 सी है, सेक्शन 63 और डी है, सेक्शन 64 यानी धारा 64, और डी वाला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, धारा 64। क्वेश्चन नंबर 27 है, साधारण औसत हानि है यानी simple average losses is. A option कह रहा है कि पूर्ण हानि यानी कंप्लीट लॉसेज, बी है आंशिक हानि यानी पार्शियल लॉसेज, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, पार्शियल लॉसेज, आंशिक हानि। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, कह रहा है साधारण औसत समायोजन में पहले यह निर्धारित करना होता है कि, कह रहा है in simple average adjustment first it has to be determined that, कह रहा है ए साधारण औसत की कुल कितनी रकम है यानी what is the total amount of simple average, और यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, अन्वयिक हानि होती है यानी मोलेकुलर लॉसेज अकर्स। ये ऑप्शन आपका पूर्ण हानि यानी कंप्लीट लॉसेज, बी है आंशिक हानि यानी पार्शियल लॉसेज, सी है उपरोक्त दोनों यानी बोथ ऑफ द एबव, और डी है नॉन ऑफ द एबव। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा ना फ्रेंड्स वो होगा आपका ए, कंप्लीट लॉसेज यानी पूर्ण हानि। क्वेश्चन नंबर 30 है, किस प्रकार की समुद्री बीमा पॉलिसी एक विशिष्ट शिपमेंट या यात्रा के कवर करती है, यात्रा को कवर करती है? What type of marine insurance policy covers a specific shipment और वोയേज? ये ऑप्शन आपका ओपन कवर नीति यानी ओपन कवर पॉलिसी, बी है फ्लोटिंग पॉलिसी, और सी है समय नीति यानी टाइम पॉलिसी, डी है यात्रा नीति यानी ट्रेवल पॉलिसी। यहां पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आपका डी, ट्रेवल पॉलिसी यानी यात्रा नीति। तो फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है, फिर मिलते हैं शाम को 40 क्वेश्चन के साथ। Thank you friends.